हेलो फ्रेंड्स, हमारे को काफ़ी कॉमन क्वेरीज मिल रही हैं बार बार कि अगर pregnancy के आखिरी महीने में यानी कि 8वें और 9वें महीने में आपको वजाइना से डिस्चार्ज आ रहा है तो क्या ये कोई चिंताजनक बात है, ये नॉर्मल है या इसके लिए डॉक्टर के पास जाना चाहिए या हमें क्या करना चाहिए। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपके इसी सवाल का जवाब देने जा रही हूँ, तो बने रहिए पूरे वीडियो में हमारे साथ। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि vaginal discharge आखिर नॉर्मल होता है या एबनॉर्मल होता है। pregnancy के टाइम पर चूँकि हार्मोन्स का लेवल काफ़ी बढ़ा हुआ होता है तो थोड़ा vaginal discharge तो नॉर्मल होता है, यानी कि नॉर्मल जो फीमेल होती है, नॉर्मल महिला होती है जो प्रेग्नेंट नहीं है, डेफिनेटली उससे तो आपको ज़्यादा डिस्चार्ज होने वाला है। First thing. Second important thing यही, यदि आपके आखिरी महीने चल रहे हैं यानी कि आप 8वें और 9वें महीने की तरफ हैं तो डेफिनेटली अब डिस्चार्ज की मात्रा बढ़ जाती है। डिस्चार्ज की मात्रा बढ़ने का कारण बच्चेदानी का मुंह खुलना होता है, क्योंकि जैसे जैसे आखिरी महीना शुरू होता है, नवा महीना लगने लगता है, तो बॉडी हमारी डिलीवरी की तैयारी करती है, यानी कि लेबर्स, लेबर की तैयारी करने लगती है, जिसमें कि बच्चा थोड़ा नीचे खिसकने लगता है और बच्चेदानी का मुंह थोड़ा-थोड़ा खुलने लगता है। और जैसे ही बच्चेदानी का मुंह खुलने लगता है तो वहाँ से नॉर्मल म्यूकॉइड डिस्चार्ज यानी कि लिसलिसा डिस्चार्ज या क्रीमिश white discharge होने लगता है। कई बार इसमें ब्लड मिक्स डिस्चार्ज भी आता है, क्योंकि जैसे मुंह खुलता है तो कई बार म्यूकस प्लग होता है बच्चेदानी के मुंह पर, वो निकल के आता है, या फिर कई बार कुछ जो वेसल्स होती हैं, खून की नलियाँ होती हैं, वो भी रप्चर होती है, तो थोड़ा बहुत ब्लीडिंग उनसे आ जाता है। तो कई बार वो ब्लड और म्यूकस मिलकर डिस्चार्ज में आते हैं, जो कि लाइट ब्राउन कलर का हो सकता है या लाइट पिंक कलर का हो सकता है, या कई बार फ्रैंक ब्लीडिंग भी हो सकती है, जिसे कि शो बोला जाता है, यानी कि वो लेबर पेन्स का स्टार्टिंग होता है जब बच्चेदानी का मुंह खुलने की तरफ होता है और एकदम से कोई ब्लड वेसल फट जाती है तो ब्लड ब्लीडिंग भी हो सकती है। That is a different thing, वो हम उसको यहाँ नहीं कवर करेंगे। बट डेफिनेटली अगर माइल्ड ब्लीडिंग है और ब्लड मिक्स डिस्चार्ज आ रहा है तो दैट इज़ एब्सोल्युटली नॉर्मल, उसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। कई बार ये ब्लड पुराना हो जाता है, ब्लड अंदर रहता है, तो कई बार ब्राउनिश डिस्चार्ज भी आता है, क्योंकि जब ब्लड क्लॉट हो जाता है या डिसोसिएट होने लगता है तो ब्राउन कलर में चेंज होता है, तो ब्राउनिश डिस्चार्ज भी आता है। इन सब डिस्चार्ज के साथ जनरली किसी प्रकार की खुजली, जलन या दर्द नहीं होता है। लेकिन यदि आपको कंप्लेन है कि आपको दही जैसा पानी जा रहा है, खुजली है, जलन है और पेन भी हो रहा है, तो ये एक इन्फेक्शन का सिम्टम है जो कि फंगल इन्फेक्शन हो सकता है, क्योंकि pregnancy में हमारी रोग से लड़ने की शक्ति थोड़ी कम हो जाती है। किसी किसी लेडीज़ का शुगर बढ़ा हुआ होता है, डायबिटीज़ की संभावनाएं pregnancy में बढ़ जाती हैं, तो ऐसी स्थिति में फंगल इन्फेक्शन होने की संभावनाएं भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। और जब फंगल इन्फेक्शन होता है तो जो डिस्चार्ज आता है वो सफ़ेद रंग का होता है, और वो फटे दही जैसा या चीज़ पनीर जैसा होता है और वो बहुत ज़्यादा ईचिंग और जलन करता है। ऐसी स्थिति में आपको डॉक्टर के पास बहुत जल्दी पहुंच जाना चाहिए। जैसे ही आपको पता लगता है कि आपको इस तरीके का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाइए। डॉक्टर चेकअप करता है, उसका एग्जामिनेशन करता है और उसका एक जांच करवाता है, जिसको कि कल्चर सेंसिटिविटी टेस्ट बोलते हैं। उसमें हमें कीटाणु का नाम पता चलता है कि कौन सा बैक्टीरिया या कौन सा फंगस है और उस पर कौन सी मेडिसिन काम करने वाली है, जिससे कि हम आपको किसी प्रकार की अननेसेसरीली एंटीबायोटिक ना दें, वही एंटीबायोटिक दें जो कि एग्जैक्टली काम करने वाली है। और जब तक रिपोर्ट आती है तब तक आपको टेंटेटिव मेडिसिन दी जाती है। इलाज करना इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये इन्फेक्शन बच्चे तक भी फैल जाता है और यदि बच्चे में ये इन्फेक्शन फैलता है तो बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है। बच्चे में इन्फेक्शन अगर होता है तो आपको जल्दी डिलीवरी हो सकती है, यानी कि प्रीटर्म डिलीवरी हो सकती है, और जब बच डिलीवरी के समय पर जो टाँके लगते हैं उनमें भी इन्फेक्शन फैल सकता है। तो जब भी आपको लगता है कि इस प्रकार का कोई डिस्चार्ज है जिसमें कि बदबू आ रही है, गंदा पानी आ रहा है या फिर इचिंग, जलन, दर्द हो रहा है, तो वो एक सिम्टोमेटिक इन्फेक्शन है, यानी कि पैथोलॉजिकल बोल सकते हैं या कीटाणु वाला या मान सकते हैं बीमारी वाला डिस्चार्ज है, जिसको कि इग्नोर नहीं किया जा सकता और उसके लिए ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप ट्रीटमेंट नहीं कराते हैं तो आपको उसके कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं, क्योंकि यदि बच्चा जल्दी पैदा हो जाता है, अगर जल्दी दर्द शुरू होने के कारण तो बच्चे को नर्सरी भेजना पड़ सकता है, उसका एक्सपेंसेस अलग होते हैं और बच्चे की लाइफ को भी खतरा हो सकता है। इसके अलावा आपको डिलीवरी के बाद टाँकों में इन्फेक्शन हो सकता है, बच्चेदानी के अंदर इन्फेक्शन हो सकता है, बाद में हो सकता है कि ब्लीडिंग ना रुके या बहुत लंबे समय तक ब्लीडिंग चलती रहे या यूट्रस में किसी प्रकार की मवाद पड़ जाए, तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, इसलिए इस प्रॉब्लम को इग्नोर नहीं किया जाना चाहिए। यदि आपको लगता है कि डिस्चार्ज नॉर्मल है तो आप डेफिनेटली रूटीन चेकअप के समय जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं, क्योंकि 8वें और 9वें महीने में 10 से 15 दिन के अंदर डॉक्टर के पास जाना होता है, तो आप तुरंत उस टाइम पे आप रिपोर्ट कर सकती हैं। और अगर आपको लगता है कि बीमारी वाला डिस्चार्ज है जिसमें कि आपको जलन, ईचिंग या बदबू आ रही है या और कुछ प्रॉब्लमेटिक लग रहा है, तो आप तुरंत डॉक्टर से इमरजेंसी में संपर्क करके उस चीज़ का इलाज ले सकती हैं। बीमारी को कभी भी pregnancy में इग्नोर ना करें, क्योंकि अगर कोई भी बीमारी को इग्नोर करते हैं तो प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है। कल्चर टेस्ट यदि आपका पॉजिटिव आता है तो उसके अकॉर्डिंग डॉक्टर आपको मेडिसिन देते हैं, 7 से 10 दिन की मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है और फिर उसके बाद में इस कल्चर टेस्ट को दोबारा रिपीट किया जाता है और अगर दोबारा भी ये टेस्ट अगर पॉजिटिव आता है तो अगेन मेडिसिन दी जाती है, क्योंकि यदि आपका इसका ट्रीटमेंट कंप्लीट नहीं होता है तो रेजिडुअल इन्फेक्शन रहने के कारण फिर प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस वीडियो में आपको ये समझ में आया कि जो pregnancy के अंदर डिस्चार्ज होता है वो नॉर्मल भी हो सकता है और बीमारी वाला भी हो सकता है। 80-90% केसेस में ना जनरली नॉर्मल ही होता है, जो कि म्यूकोइड डिस्चार्ज या ब्लड मिक्स डिस्चार्ज है, ब्राउनिश डिस्चार्ज है, लेकिन कई बार ये पैथोलॉजिकल यानी बीमारी वाला भी हो सकता है। तो डॉक्टर को आप दिखाकर संपर्क करके आप उनसे राय लेकर उनके अकॉर्डिंग आप आगे ट्रीटमेंट ले सकते हैं।
आपको जो करना है घर पर होम रेमेडीज़ के तौर पर अपने जो अंडरगारमेंट्स हैं उनको बिल्कुल साफ़ रखना है। अगर डिस्चार्ज बढ़ गया है तो आप पैंटी लाइनर्स या पैड का इस्तेमाल कर सकती हैं ताकि आपका नीचे का एरिया ड्राई रहे। और अगर ज़्यादा डिस्चार्ज है तो आप पैंटी लाइनर या जो भी पैड आप यूज़ करिए उसको फ्रिक्वेंटली आप चेंज कर सकती हैं। और अंडरगारमेंट्स को अच्छे से वॉश करके धूप में सुखाना होता है ताकि अल्ट्रा वायलेट रेज से उनका स्टेरिलाइजेशन हो सके, यानी कि उनमें जो भी बैक्टीरिया है वो ख़त्म हो सके। और अगर धूप नहीं है तो आप अंडरगारमेंट्स को प्रेस करके फिर पहन सकती हैं, जिससे कि उनमें किसी प्रकार के कीटाणु ना रहें। और बहुत ज़्यादा सोप का इस्तेमाल नहीं करना होता है। यदि आपको ज़्यादा डिस्चार्ज के कारण आपको लगता है कि कुछ वॉश यूज़ करना है तो जो स्पेसिफिक वेजाइनल वॉश या प्यूबिक वॉश होते हैं, मेडिकेटेड होते हैं, वही यूज़ करने होते हैं। वो भी हफ्ते में दो से तीन बार आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बार बार इस्तेमाल नहीं करना होता है। इसके साथ ही आप दही का इस्तेमाल थोड़ा बढ़ा सकती हैं और हरी सब्जियों का इस्तेमाल बढ़ा सकती हैं, जिससे कि आपकी इम्यूनिटी थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग हो जाए। और तीन से चार लीटर तक अगर आप पानी पीती हैं तो डेफिनेटली जितने भी बॉडी के अंदर इन्फेक्शन है तो काफ़ी हद तक वॉश ऑफ हो जाता है। तो मैं समझती हूँ कि ये जानकारी आपके लिए लाभदायक रही होगी। आपको लगता है कि ये इंपॉर्टेंट है तो आप अपने फैमिली फ्रेंड से शेयर कर सकते हैं। और यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।